मेरे प्यारे दोस्तों, आप सबका मेरे चैनल Story Lovers में स्वागत है। अगर आपको मेरे चैनल की स्टोरी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर करिए। ओके, फिर एफएफ का नेक्स्ट पार्ट स्टार्ट करते हैं। लास्ट पार्ट में हमने सुना था कि विंग ने किसी अल्फ़ा का नाम पूछा था। अब आगे वो अल्फ़ा विंग को अपना नाम नी हुसैन बताता है। नी हुसैन विंग से कहता है, तुम फिक्र मत करो, आज से मैं तुम्हारा दोस्त हूँ और हम मिलकर कॉलेज टाइम को एंजॉय करेंगे। विंग नी हुसैन और वैनिंग में दोस्ती हो जाती है। वैनिंग विंग की सारी बात नी हुसैन को बता देता है। नी हुसैन कहता है, अगर मैं सच कहूँ तो मैं पहले से विंग के बारे में जानता हूँ, क्योंकि यहाँ ऐसा कोई नहीं है जो जियांग को नहीं जानता, और विंग तो जियांग का फेमस मेंबर है जिन्हें जियांग ने नहीं अपनाया। और मेरे ब्रदर विंग के डैड के साथ कई प्रोजेक्ट में साथ काम करते हैं। विंग कहता है, मिस्टर जियांग मेरे डैड नहीं हैं, इसलिए उन्हें मेरा डैड मत कहो। नी हुसैन कहता है, ठीक है, चलो सीट पर बैठ जाते हैं, अब टीचर आने वाले होंगे। लैंजा और मिंग्याओ अपनी क्लास में पहुंच जाते हैं। लैंजा गुस्से में नजर आ रहा था। सोंगलैन और जिंगचन लैंजा से पूछते हैं, तुम्हें क्या हुआ, तुम इतने गुस्से में क्यों हो, तुम किसी से लड़के आ रहे हो क्या? मिंग्याओ कहता है, एक गरीब ओमेगा ने लैंजा पर अपना जादू चलाने की कोशिश की है। सोंगलैन कहता है, मुझे तुम्हारी बात समझ में नहीं आई, तुम क्या कहना चाहते हो? मिंग्याओ उन्हें सारी बात बता देता है। जिंगचन कहता है, ये क्या बात हुई, क्या पता ओमेगा सच में जल्दी में होगा इसलिए वो लैंजा से टकरा गया, इस बात को इतना खींचने की क्या ज़रूरत है। मिंग्याओ कहता है, तुम चुप रहो, तुम उस ओमेगा को नहीं जानते, लेकिन मैं उस ओमेगा को अच्छे से जानता हूँ, उसकी माँ भी ऐसी ही थी, तुम्हें पता भी है वो कौन है, ये वही ओमेगा है जिसे जियांग ने नहीं अपनाया। सोंगलैन कहता है, मिंग्याओ तुम किसी और ओमेगा के बारे में ऐसा कैसे कह सकते हो, तुम्हें बिल्कुल भी शर्म नहीं आती? लैंजा गुस्से में कहता है, सोंगलैन तमीज़ से बात करो, मिंग्याओ जो भी कह रहा है वो सच कह रहा है और उस ओमेगा को तो मैं नहीं छोड़ूंगा। सोंगलैन कुछ बोलने वाला था लेकिन जिंगचन उसे रोक देता है। सब अपनी अपनी सीट पर बैठ जाते हैं। सोंगलैन जिंगचन से कहता है, तुमने देखा उन दोनों में कितना जहर है, मिंग्याओ लैंजा के दिल में और जहर भर देगा। हम चाहते हैं कि उसकी नफ़रत कम हो, लेकिन मिंग्याओ उसकी नफ़रत बढ़ाने में लगा हुआ है। तुम्हें पता है ना, अब ये दोनों मिलकर उस ओमेगा को परेशान करेंगे। मुझे नहीं पता ओमेगा कैसा है, लेकिन मैं नहीं चाहता कि लैंजा किसी को भी परेशान करे, क्योंकि बाद में उसे रिग्रेट फील होगा। मुझे पता है कि लैंजा बुरा नहीं है। जिंगचन कहता है, सोंगलैन तुम अपने गुस्से को शांत करो, तुम्हें पता है ना कि हम लैंजा को कोई भी काम करने से नहीं रोक सकते, क्योंकि अगर उसके दिल में कोई बात बैठ गई तो फिर वो किसी की बात नहीं सुनेगा, इसलिए तुम शांत हो जाओ, तुम फिक्र मत करो, लैंजा की आंखों की पट्टी जल्दी ही खुल जाएगी। फिर दोनों अपने पढ़ाई में लग जाते हैं। मिंग्याओ अपने दिल में सोचता है, विंग मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा, तुम्हारे वजह से सोंगलैन ने मुझे इतनी सारी बातें सुनाई और मैंने तुम्हारी आंखों में देखा है कि तुम लैंजा को पसंद करने लगे हो। मैं जिसे इतने सालों से अपना बनाने की कोशिश कर रहा था, तुम उसे कैसे पसंद कर सकते हो? मुझे बिल्कुल पसंद नहीं कि कोई मेरी चीज़ पर अपनी बुरी नज़र डाले। लेंजा अपने मन में सोच रहा था कि मुझे क्या हो रहा है, मुझे उस ओमेगा की आंखें इतनी मासूम क्यों लग रही है, मेरा मन क्यों कर रहा है कि मैं उसके पास जाऊं और उसे अपने बाहों में छुपा लूं। मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि उसे किसी की प्यार की ज़रूरत है। वो ओमेगा भी मेरी तरह बिल्कुल अकेला है, जैसे हम एक दूसरे को पूरा कर सकते हैं। लेकिन मैं किसी ओमेगा पर भरोसा नहीं कर सकता, खासकर जो गरीब हो। मॉम ने डैड को धोखा दिया था, मैं डैड जैसी गलती नहीं करूँगा। ये सिर्फ मेरा वहम है कि वो ओमेगा मासूम हो सकता है, वो सिर्फ उसका दिखावा है ताकि वो अल्फा को अपनी तरफ आकर्षित कर सके। मैं किसी की चाल में नहीं फंस सकता, मैं इतना बेवकूफ़ नहीं हूँ। उसने मेरा माइंड डिस्टर्ब किया है जिसकी उसे कीमत चुकानी पड़ेगी। उस ओमेगा को पछतावा होगा कि वो क्यों मेरी नज़र में आया। लेंजा अपने मन में ऐसा सोच रहा था और इविल स्माइल कर रहा था। मिंग्याओ की नज़र लेंजा पर पड़ती है। मिंग्याओ लेंजा से कहता है, तुम क्या सोच के स्माइल कर रहे हो? लेंजा कहता है, मैं ये सोच रहा हूँ कि उस ओमेगा को कैसे मज़ा चखाऊं। उसे अपनी गलती का एहसास तो होना ही चाहिए कि उसने किससे पंगा लिया है। वो अपनी कॉलेज लाइफ सही से स्पेंड नहीं कर पाएगा। मिंग्याओ कहता है, तुम बिल्कुल सही कह रहे हो, मैं भी तुम्हारे साथ हूँ उसे सबक सिखाने में। ऐसे भी मुझे उसे देखते ही गुस्सा आता है। कुछ समय बाद ब्रेक टाइम हो जाता है। नी हुसैन वैनिंग और विंग से कहता है, चलो कैंटीन में चलते हैं। तीनों कैंटीन पहुंच जाते हैं। सब अपना अपना ऑर्डर लेके अपनी चेयर पर बैठने वाले होते हैं कि तभी मिंग्याओ जानबूझकर विंग से टकरा जाता है, जिसके कारण विंग का फूड जमीन पर गिर जाता है और मिंग्याओ के कपड़े भी गंदे हो जाते हैं। मिंग्याओ लेंजा से कहता है, बेबी देखो ना, इसने जानबूझकर मेरे कपड़े गंदे कर दिए। मेरे कपड़े इतने एक्सपेंसिव है, इसने कभी देखा भी है ऐसे कपड़े को? बेबी इसने मेरा मूड स्पॉइल कर दिया। मिंग्याओ विंग से कहता है, इस कपड़े की कीमत तुम कैसे चुकाओगे? लेंजा कहता है, बेबी तुम ये क्या कह रहे हो, ये अगर अपना शरीर भी बेचेगा तभी भी तुम्हारे कपड़े की कीमत को नहीं दे पाएगा। ऐसे भी इसमें से इतनी गंदी स्मेल आती है कि कोई भी इसके शरीर को नहीं खरीदेगा। नी हुसैन कहता है, तुम दोनों का बहुत हो गया, विंग ने धक्का नहीं मारा, तुम्हारे सो कॉल्ड बॉयफ्रेंड ने विंग को धक्का मारा है, जिसके कारण उसका फूड नीचे गिर गया है, इसलिए कीमत तो तुम्हारे बॉयफ्रेंड को देना होगा विंग के फूड के लिए। लेंजा विंग की तरफ एक सरकास्टिक स्माइल करता है और कहता है, ऐसे तुम्हें मानना पड़ेगा, तुमने बहुत ही जल्दी अपने लिए एक अमीर अल्फा को ढूंढ लिया। सुबह तुम मुझ पर डोरे डाल रहे थे, मैं नहीं पटा तो तुमने अपना जादू नी कंपनी के हायर पर चला दिया। तुम तो बहुत तेज हो, तुम्हारे बारे में जो भी चर्चा चल रही थी सब बिल्कुल ठीक है, बल्कि मैं तो कहूँगा तुम तो अपनी रियल मॉम से दो कदम आगे हो। नी हुसैन कहता है, लेंजा बस बहुत हो गया, अब एक शब्द भी नहीं। लेंजा कहता है, Unwanted omega का आशिक मुझे धमका रहा है, उसे लगता है मैं डर जाऊंगा। फिर लेंजा नी हुसैन के बिल्कुल पास जाता है और कहता है, क्या इसके साथ सोने में तुम्हें बहुत मजा आया? नी हुसैन गुस्से में लेंजा को एक चाटा मारता है और कहता है, तुम इस ओमेगा के करेक्टर को डिफाइन कर रहे हो तो अपनी मॉम के भी करेक्टर को डिफाइन करो ना।
क्योंकि हम सब जानना चाहते हैं क्या सच में तुम्हारी मॉम अपने आशिक के साथ भाग गई थी, क्योंकि हम सब ने यही सुना है। ऐसे तुम ओमेगा के करैक्टर को अच्छे से डिफाइन करते हो तो करो ना अपनी मॉम के करैक्टर को डिफाइन। वहाँ पे जितने भी स्टूडेंट खड़े थे सबके मुंह खुले के खुले रह गए थे, क्योंकि आज तक किसी की हिम्मत नहीं हुई थी लेंजा से ऐसे बात करने की। ऊपर से लेंजा की मॉम के ऊपर सवाल उठाने की तो कोई सोच भी नहीं सकता था। हाँ, लेंजा अपनी मॉम से नफरत करता था, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि उसने किसी को यह अधिकार दे दिया हो कि उसकी मॉम के बारे में कोई भी उल्टा बोल सके या गलत बोल सके। लेंजा नी हुसैन को मारने के लिए आगे बढ़ता है कि तभी लेंजा के दोस्त भी आ जाते हैं। नी हुसैन को वैनिंग और विंग ज़बरदस्ती लेके चले जाते हैं और लेंजा को उसके दोस्त लेके चले जाते हैं। लेकिन लेंजा और नी हुसैन एक दूसरे को मारने के लिए तैयार थे। अगर इन दोनों के दोस्त इन दोनों को कंट्रोल नहीं करते तो ये दोनों एक दूसरे की टांगों को तोड़ चुके होते। नी हुसैन जब अपनी क्लास में पहुंचता है तो विंग और वैनिंग का हाथ झटक देता है और कहता है, विंग तुम्हारे मुंह में जबान नहीं है क्या? वो तुमको इतना गंदा गंदा बोल रहे थे, क्या तुम्हें उन्हें जवाब नहीं देना चाहिए? विंग हमेशा शांत रहने से काम नहीं बनता, अगर तुम अपने लिए नहीं बोलोगे तो लोग तुमको ही गलत समझेंगे। विंग तुम्हें अपने लिए बोलना पड़ेगा, अगर तुम चाहते हो कि लोग तुम्हारा पक्ष भी जाने तो तुम्हें अपनी बात उनके सामने रखनी पड़ेगी। आज मैं उस लेंजा और उसके सो कॉल्ड बॉयफ्रेंड को जान से मार दूंगा। उनकी हिम्मत कैसे हुई? वो दोनों खुद को क्या समझते हैं? वो दोनों जितने अमीर हैं उनका दिल उतना ही छोटा है। मुझे पता था कि लेंजा में कोई इमोशन नहीं है, वो इमोशन लेस है, लेकिन वो इतना नीचे गिर सकता है मुझे ये नहीं पता था। विंग नी हुसैन को शांत कराते हुए कहता है, नी हुसैन मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि लोग मेरे बारे में क्या सोचते हैं और क्या बोलते हैं। ऐसे भी मैं उन लोगों को जवाब देके अपना मुंह क्यों गंदा करूं जो मेरी ज़िंदगी में कोई मायने नहीं रखते। मुझे क्या मिलेगा उनके सामने अपनी सच्चाई साबित करने में। तुम्हें पता है नी हुसैन, मैं बचपन से ही ये सारी बातें सुन रहा हूँ, ये सब मेरे लिए नया नहीं है। जो लोग मुझे ताने मारते थे उसमें दो लोग और शामिल हो गए, तो इससे मुझे क्या फ़र्क पड़ेगा। नी हुसैन अपनों की बातों का दुख लगता है, पराये की बातों का दुख या बुरा नहीं लगता। उन्होंने जो कुछ भी बोला वो तो कुछ भी नहीं है, मैं इससे ज़्यादा बुरा सुन चुका हूँ। ऐसे भी मैं अपने दिल को पहले इन सब बातों के लिए तैयार करके आया था। तुम्हें पता है नी हुसैन, आज मैं बहुत खुश हूँ इतनी सारी बुरी बातों को सुनकर भी। क्या तुम इसका कारण जानना चाहोगे? नी हुसैन और वैनिंग दोनों विंग की तरफ देख रहे थे, जैसे वो कहना चाहते हो हाँ हम कारण जानना चाहते हैं, आखिर कोई इतनी गंदी गंदी बातों को सुनकर भी कैसे खुश हो सकता है।
विंग बहुत ही प्यारी स्माइल करते हुए वैनिंग और नी हुसैन की तरफ देखता है। ये स्माइल विंग के चेहरे पर काफ़ी समय बाद आई थी। विंग बोलना स्टार्ट करता है, जब मुझे जियांग मैंसन में ताने दिए जाते थे, सारे सर्वेंट मुझ पर हंसते थे। मुझे हमेशा एक उम्मीद होती थी कि मेरे डैड या कहूँ कि अंकल कुछ बोलेंगे, वो अपनी वाइफ को रोकेंगे। जब मैं कमरे में घंटों रोता था, मुझे हमेशा इंतज़ार होता था कि मेरे ब्रदर और सिस्टर मुझे चुप कराने आएंगे, कम से कम वो अपना शोल्डर ही मुझे रोने के लिए देंगे। लेकिन ऐसा कभी नहीं हुआ। ना ही मेरे डैड को मेरे आंसू दिखे, ना ही मेरे ब्रदर और सिस्टर को मेरी पुकार सुनाई दी, ना ही मेरी आंटी को मेरा दर्द दिखाई दिया, ना ही मेरे पैदा करने वाली माँ को मेरी चीखें सुनाई दी। विंग अपने दोस्तों की तरफ देखकर एक टूटी हुई स्माइल देता है और कहता है, तुम सोच रहे होंगे ना कि इन सब में मेरी खुशी का कारण क्या है। मेरे खुश होने का कारण तुम दोनों हो। सत्रह साल मैंने इंतज़ार किया है कि कोई तो मेरा भी दोस्त हो जो मेरी बातों को सुने, मैं उनके सामने अपने दिल को रख सकूं। आज तो मुझे खुश होना चाहिए कि भगवान ने मुझे एक नहीं बल्कि दो ऐसे दोस्त दिए हैं जो मेरे लिए दूसरों से लड़ने के लिए तैयार हैं। विंग नी हुसैन के पास जाता है और कहता है, नी हुसैन तुम ऐसे पहले हो जिसने मेरे लिए आवाज़ उठाई। नी हुसैन तुम बहुत अच्छे हो, यहाँ तक कि जब तुम मुझे डांट रहे थे तब भी मुझे खुशी हो रही थी, क्योंकि तुम्हारे डांट में सिर्फ मेरे लिए केयर नज़र आ रही थी। अब तुम बताओ, क्या मुझे आज खुश नहीं होना चाहिए? फाइनली भगवान को मेरे ऊपर तरस आया है कि उन्होंने मुझे इतने प्यारे दोस्त दिए हैं। वैनिंग और नी हुसैन विंग को अपने गले से लगा लेते हैं और कहते हैं, तुम सही कह रहे हो, आज तो हमें सेलिब्रेट करना चाहिए। इधर लैंजा भी अपनी क्लास में पहुंच जाता है और गुस्से से कहता है, तुमने मुझे रोका क्यों? मैं नी हुसैन और उस ओमेगा को नहीं छोड़ूंगा। उनकी हिम्मत कैसे हुई मेरे मोम के बारे में कुछ भी बोलने की? सोंगलेन कहता है, शांत हो जाओ, तुम्हें भी तो इतना उल्टा नहीं बोलना चाहिए था, तुमने अपने शब्दों को नहीं देखा। लैंजा गुस्से में कहता है, सोंगलेन तुम मेरे दोस्त हो ना, अगर तुम मेरे दोस्त हो तो तुम्हें मेरा साथ देना चाहिए। सोंगलेन कहता है, तुम्हारा क्या मतलब, मैं तुम्हारा दोस्त हूँ तो तुम्हारे हर गलत काम में तुम्हारा साथ दूँ? तुम्हें वो ओमेगा मासूम नहीं लग रहा था? वो पहले ही बहुत कुछ सह रहा है, तुम उसकी मुसीबत क्यों बढ़ा रहे हो? अगर तुम्हें वो पसंद नहीं तो तुम्हें उससे दूरी बना के रखनी चाहिए, तुम उसे परेशान क्यों कर रहे हो? लैंजा, मैं तुम्हारा दोस्त हूँ और मैं नहीं चाहूँगा कि तुम कोई भी गलत काम करो जिसका तुम्हें बाद में पछतावा हो। मिंग्याओ कहता है, तुम चुप रहो, अगर तुम सच में लैंजा के दोस्त होते तो तुम अभी उसे भाषण नहीं दे रहे होते बल्कि उसे सपोर्ट कर रहे होते। तुम तो उस ओमेगा को सपोर्ट कर रहे हो, क्या तुम्हारा दिल भी उस ओमेगा पर आ गया है जो तुम अपने दोस्तों के बजाय उसका साथ दे रहे हो?
क्या उसने तुम्हें भी कोई ऑफर दिया है? सोंगलैन चिल्ला के कहता है, मिंग्याओ तुम चुप रहो, तुम जितने गंदे हो उससे ज़्यादा गंदे तुम्हारे शब्द हैं और तुम्हारी सोच के बारे में तो बात करना ही बेकार है। तुम क्या सबको अपने जैसा समझते हो? मिंग्याओ अच्छा होगा कि तुम मेरा मुंह मत खुलवाओ, नहीं तो तुम्हारे लिए अच्छा नहीं होगा। लैंजा गुस्से में कहता है, सोंगलैन तुम मिंग्याओ से ऐसे बात कैसे कर सकते हो? मुझे लगता है अब हमें इस दोस्ती को कंटिन्यू नहीं करना चाहिए। तुम्हारे लिए अच्छा होगा कि अगली बार से तुम मेरे किसी भी मामले में मत पड़ो, क्योंकि ऐसे दोस्त का कोई फ़ायदा नहीं जो अपने दोस्त का साथ नहीं दे सकते। जिंगचैन कहता है, लैंजा तुम क्या बोले जा रहे हो? तुम्हें पता भी चल रहा है जो तुम बोल रहे हो? क्या तुम्हारे दिमाग ने काम करना बंद कर दिया है? लैंजा कहता है, जिंगचैन तुम्हें हम दोनों में से किसी एक को चुनना पड़ेगा, क्योंकि मुझे नहीं लगता मैं अब इस दोस्ती को कंटिन्यू कर पाऊंगा। जिंगचैन कहता है, लैंजा तुम पछताओगे। ऐसा कह के जिंगचैन सोंगलैन को लेके चला जाता है। दोनों के जाने के बाद लैंजा की आंखों में आंसू आ जाते हैं। वो कहता है, मेरे दोस्तों ने भी मेरा साथ छोड़ दिया। मिंग्याओ कहता है, लैंजा ये सब उस ओमेगा के वजह से हुआ है। देखो ना, उसने तुम्हारे दोस्तों को तुमसे अलग कर दिया। आज उसका कॉलेज में पहला दिन है और उसके कारण तुम्हारे आंखों में आंसू भी आ गए। उसने तुम्हारे दोस्तों पर भी पता नहीं क्या जादू चला दिया जो तुम्हारे दोस्त उसका सपोर्ट कर रहे हैं। लैंजा तुम्हें उस ओमेगा को नहीं छोड़ना चाहिए। लैंजा कहता है, तुम बिल्कुल सही कह रहे हो, उस ओमेगा को तो मैं कभी भी माफ़ नहीं करूँगा, मैं उसे हेल का एहसास कराऊंगा। इधर सोंगलैन जिंगचैन से कहता है, देखा तुमने उस मिंग्याओ ने लैंजा के मन में कितना जहर भर दिया है। उसने हमारी इतनी पुरानी दोस्ती को ऐसे ही तोड़ दिया। उसे कुछ पता भी चल रहा है वो क्या कर रहा है? वो उसे मिंग्याओ के कहने पर चल रहा है। कॉलेज का टाइम ओवर हो जाता है, सब अपने अपने घर चले जाते हैं। किसी को नए दोस्त मिले तो किसी के पुराने दोस्त भी बिछड़ गए। एक था विंग जिसके पास कुछ भी नहीं है, फिर भी वो खुश है अपने दोस्तों के कारण। लैंजा के पास सब कुछ है, फिर भी वो दुखी है किसी के बहकावे में आकर। लैंजा जब अपने मेंशन में पहुंचता है तो उसका चेहरा उतरा हुआ था। लैंसी चैन कहते हैं, लैंजा क्या हुआ तुम्हें? तुम ठीक हो ना? कॉलेज में किसी से लड़के आए हो या कॉलेज में कुछ हुआ है? लैंजा कहता है, नहीं ब्रदर मैं ठीक हूँ। वो सीधा अपने कमरे में चला जाता है। जब विंग अपने घर में जाता है तो आजुमा कहती है, विंग तुम्हारा पहला दिन कैसा गया कॉलेज में? विंग कहता है, आजुमा मेरा दिन बहुत अच्छा गया। विंग आजुमा के घर के कामों में मदद करता है। फिर विंग कहता है, आजुमा मुझे कैफ़े जाना होगा, नहीं तो मैं लेट हो जाऊंगा। विंग कैफ़े के लिए निकल जाता है। विंग कैफ़े में दिल लगा के काम कर रहा था। कैफ़े के बाहर से मिंग्याओ गुजर रहा था। उसकी नज़र विंग पर पड़ी। उसने अपना फ़ोन निकालकर लैंजा को वहां बुला लिया। ओके गाइस, आज का पार्ट यहीं रखते हैं। Bye, thank you.